सत्य और निस्ठा से अगर धर्म युद्ध हो पुन्य पाप की समझ भी मिल जाए अगर हम में थोड़ी भी सुद्बध हो बैमानी से इमानदारी का इमानदारी से बैमानी का दोनों में रिष्टा होता दुरा भाब का वो कहते हैं ना सच होता परिशान पर हारता नहीं बादलों से घिरा सूरज क्या कभी बाहर आता नहीं क्या कोई टाल सकता है समय की गती को कितनी भी करलो कोशिश कोटी चतुराई की भोगना तो है सभी को सोचो कि क्यूं होता ये बार बार सिर्फ गरीवी रोता हर बार सपने कांच की तरह होते तार तार पांच रुपे की लालच में डाल रहा औरों को आफत में कुरसी पे बैठा है टेबल के नीचे से वो कैसे इंतजान करता होगा पैसे जरा कभी पूछना उन्हीं से कोई ना पहचानता किसी को यहाँ ठीक से दुख की घड़ी में आप पहचान जाओगे की कौन है आपके अपने सच चुबता है इसलिए शायद वो न बिकता है दिखावा सब को पसंद आता है दिखावे में आकर वो सेबक बन जाता है पर उसे तो उपर वाला ही जानता है वो इसलिए क्योंकि जब आपको कोई ना देख रहा हो तब आपका चरित्र पहचान में आता है अब वो क्या शिकायत करे जिन्दगी से जिनके जीवन पर ही सवाल है कर्ज से दबा वो उसे और दबाने को तयार ये समाज है धूल आखों पर है या इरादों में क्यों खुश होता इंसान औरों के जनाजों में हाँ सब को मिल जाए सब कुछ ये मम्किन नहीं पर मिलने पर होते मतामीन नहीं असान है क्या अकेले चलना नहीं फिर क्यों ना मुझे एकता का संकेत दिखता क्यों ये समाज उन चीजों को करता अंकेत बाट कर खुद को कहता हिंदो मुस्लिम या फर दलित जूट को मानते हम अपनी ताकत महिलाओं के लिए बन रहे आफ़त लालच जिनके मन में वो ना उठाते जिम्मेदारी जिम्मेदारियों के प्रती ना होती इमानदारी घर में हो बैठे और खाने को रोटी है खेलने कूदने सोने को दी भगवानने कोठी है शिकायत ना करो लिखावट से डरो सच होता परिशान पर डरता नहीं इसकी राह पे चलने वाला चलता धीमे पर रुकता नहीं सच को सफाई जादा देनी पड़ती है सच को साबित करने के लिए लड़ाई जादा लड़नी पड़ती है सच्चाई का रास्ता होता इंसानियत से खुश होता इंसान अपनी जूटी हैसियत पे सच्चाई के लिए सबर चाहिए जूट के लिए बस ऊучा स्वर चाहिए सच और जूट का फर्ग तब पता चलता है जब जिन्दीगी में तूफान का आगमन होता है सच परिशान होता है पर अड़ा रहता है और छूट तुफान के जटके से तबाह हो जाता है साइनिंग आउट, पीस, बी हैपी